क्या करें जब आपको कोई legal notice भेजे या आपने कोई legal notice रिसीव किया या आप किसी को legal notice भेजते हैं, उसके बाद की क्या प्रक्रिया होगी, इस पर्टिकुलर वीडियो में जानने का करेंगे प्रयास। नया नमस्कार, आप सभी ने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ। अगर आप नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। लीगल एडवाइस आपका अपना चैनल है जहां पर कानून की जो जानकारी है वो हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। चलिए बात करते हैं, अगर आपने किसी से legal notice रिसीव किया यानी किसी ने आपको legal notice भेजा हुआ है किसी भी मुद्दे पर, चाहे आप किसी के घर में रह रहे हैं किराएदार दार के तौर पर, आप पैसे नहीं दे रहे हैं, किराया नहीं भर रहे हैं, या किसी से आपने पैसे ले लिए थे अब वो पैसे आप वापस नहीं कर रहे हैं, या तलाक का legal notice है, आप अपने पति या पत्नी से तलाक चाहते हैं, चाइल्ड कस्टडी का, जुडिशियल सेपरेशन का, रेस्टिट्यूशन कॉन्जुगल राइट का, एलिमनी के लिए है या किसी और कारण के लिए, चेक बाउंस हो गया उसका legal notice, जब कभी भी आप रिसीव करें तो आपको मोटा मोटी तीन पैरामीटर्स को ध्यान में रखना पड़ेगा। सबसे पहली बात, आप कंटेंट शुरू से आखिरी तक पढ़ें। अगर आपको समझ में नहीं आता क्या लिखा हुआ है, सामने वाले का क्या कहने का मतलब है कानूनी तौर पर, आप अपने वकील के पास में जाएं, वो आपको समझाएगा। सबसे पहले केयरफुली उसके पूरे कंटेंट आप पढ़ें। उसके बाद दूसरी बात ये होती है कि उसमें आपको रिप्लाई करने के लिए, रिवर्ट करने के लिए टाइम ड्यूरेशन होता है, जैसे पंद्रह दिन, कई मामलों में तीस दिन। तो वहाँ पर आपको पंद्रह दिन के अंदर जो निश्चित समयावधि है, समय के अंदर आपको रिप्लाई करना पड़ेगा, उसका जवाब बनाना पड़ेगा। तो टाइम आपको ध्यान रखना है और कंटेंट ध्यान में रखना है कि क्या है। इसके बाद आप अपने वकील से मिलें और उन्हें बताएं कि भाई यहाँ पर ये कंटेंट है, सपोज डेट एक legal notice है, उसमें टोटल दस पैराग्राफ्स हैं, दस में से आपको लगता है दो तीन बातें सही है और बाकी जो छः सात बातें हैं वो उनमें से कुछ बातें आधी सही आधी गलत हैं और कुछ बातें बिल्कुल गलत हैं। अपने वकील के साथ बैठें, उसका आप जवाब तैयार करें, जैसे हम लोग रिप्लाई भी कहते हैं। तो legal notice का आप रिप्लाई बनाएं और विद इन अ पीरियड, जो भी आपको फिफ्टीन या थर्टी डेज का पीरियड है, उस ड्यूरेशन में आप भेजें। अगर आपने किसी को legal notice भेजा है फिर आपको क्या करना है, आपको बस इंतज़ार करना है। आपने तो legal notice बना के भेज दिया, जो भी आपका संबंधित टॉपिक है, अब आपको इंतज़ार करना है कि जो सामने वाले पक्ष है वो उसके बारे में क्या कहता है, वो उस पर कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहता है या आपके ऊपर उल्टा एलिगेशन कुछ लगा रहा है या आपसे वो लड़ने के लिए आतुर है, करना क्या चाह रहा है, उसका इंटेंशन आने का, उसका इंटेंट आने का आप वेट करो। पंद्रह दिन या तीस दिन जो भी आपने समय दिया था, मान लीजिए आपने पंद्रह तारीख से तीस दिन का आप पंद्रह तारीख से पंद्रह दिन का समय दिया था तीस तारीख तक, अब आप अगले महीने की जो एक तारीख है वहां से आपके पास में रेमेडी अवेलेबल हो जाएगी कि आप या कि उसका रिमाइंडर एक भेजो, बट उसकी भी आप कोशिश मत करो। आपके पास में एक ऑप्शन है, आपको अगर ऐसा लगता है तो आप डायरेक्टली कोर्ट में अप्रोच कर सकते हो, कोर्ट में आप अपने पक्ष को रख सकोगे और क्योंकि उस व्यक्ति ने आपके नोटिस का जवाब नहीं दिया तो आपके लिए फेवरेबल होगा। अगर वो जवाब देता है तो फिर क्या, जवाब देता है तो आप उसका रिजॉइंडर दे सकते हो, मतलब हो सकता है उस पर से भी कुछ बातें सही हो, कुछ बातें गलत हो, तो आप रिजॉइंडर दे सकते हो। या कि आपको लगता है कि नहीं भाई बात ही होते रह जाएगी, अब बेटर है हमको कोर्ट में जाना चाहिए और कोर्ट में निराकरण करना चाहिए, तो फिर उसका जवाब आने के बाद में भी, रिप्लाई legal notice का आने के बाद में भी आप कोर्ट में अप्रोच कर सकते हो, कोर्ट में अपनी पिटीशन यानी याचिका दायर कर सकते हो और जो भी आपके ग्रीवियंस है, जो भी आप चाहते हो कोर्ट से, वो सारे क्लेम आप बेशक कर सकते हो। अगर आपको आया तो तीन बात, कंटेंट क्या है, टाइम कितना है और वकील से मिले उसका जवाब दें। अगर आपने किसी को भेजा है तो आप इंतज़ार करें, जवाब आता है, अगर कॉम्प्रोमाइज़ होने की संभावना है तो आप रिजॉइंडर एक भेजें या डायरेक्टली बात करके कॉम्प्रोमाइज़ करें, मैटर को सेटल करें, या कि आपको लगता है कि नहीं कोई बात ही नहीं हो रही इसमें और बात का विवाद बन रहा है, तो उस कंडीशन पर फिर आप कोर्ट जा सकते हैं और कोर्ट से जो भी आप रिलीफ क्लेम करना चाहें आप बेशक कर सकते हैं। आपको जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। कोई प्रश्न है कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं और अगर डायरेक्टली मुझे बात करना चाहें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके हो जाएगी आपकी और मेरी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें। मिलते हैं।